hello everyone and welcome to babu's lias center पिछली वीडियो में हमने जिस अम्ब्रेला कट कुर्टी की कटिंग करना सीखा था कलियों वाली अम्ब्रेला कट कुर्ती अक्छली उसी कुर्ती को हम इस वीडियो में सीलना सीखेंगे वैसे तो कुर्ती कटिंग के बाद इसको सिलना बहुत ही आसान है लेकिन फिर भी कलियों को जोड़ते वक्त हमें एक खास किस बात का ध्यान रखना चाहिए वो इसमें मैंने हाइलाइट किया है और अगर आप बिगनर्स है तो आपके लिए वीडियो हेल्फुल रहेगी तो चलिए शुरू करते हैं पिछली वीडियो में हमें देखा था कि हमने 18 कलियों के कटिंग की थी जिसमें की 9 कलियां आगे की तarf आएंगी और 9 कलियां पीछे की तरफ उन कल्यों को हम आपस में बारी बारी करके जोड़ेंगे जोड़ते रख देखिए हमें क्या ध्यान रखना है मैं आपको फिर पीछे की तरफ लेके आई हूँ देखिए जब हमने कल्यों की कटिंग की थी तब यह देखिए एक साइड हमारे पास तिर्ची निकलती है और एक स्टेट यह वाली देखिए जैसे स्टेट है और यह वाली तिर्ची तो हमें क्या करना है कि सीधी वाली को सीधी की साथ और तिर्ची वाली को तिर्ची की साथ नहीं जोड़ना है दिखें जैसे ये तिर्षी वाली साइड है और ये तिर्षी वाली साइड है तो इन दोनों को जब हम आपस में जोड़ेंगे तो यह देखें क्योंकि stretch हो रहा है तो दोनों piece हमारा stretch होगा तो क्या होगा कि वो stretch होते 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 है नीचे की तरफ लंबा चल जाएगा तो हमें क्या करना पड़ेगा मतलब जो हम सारी कलियां जोड लेंगे तो कहीं वो छोटा आएगा कहीं बड़ा आएगा तो हमें कर्टिंग फिर से करना पड़ जाएगा मतलब एक्वल करने के लिए और दबारा कर्टिंग करने का मतलब है कि वो जो हमारा घेरा है एकदम गोल circle में नहीं दीखेगा इसलिए हमें क्या करना कि एक सीधी वाली साइड और तिर्ची वाली साइड की कलियों को लेके इस तरीके से आपस में रखेंगे और देखेगे ऐसा करने से दोनों साइड हमारे पास एक तिर्चा और एक स्टेय्ट वाला साइड आएगा और इसे हम आपस में जोडेंगे फिर सिलाई लगाने के बाद इस तरीके से देखिए कलीों को खोलने चाण आब बार लो खेता हुआ है मैं दीना प्लाव ग्रावारे साइड कि कपड़ी जो प्रसके सुद्धा ear बार कि तर्फ पर सतुमने पर सोगने चाहिए वह दुशा में यह तरहे होगस झान को सब्सक्रावब्स मेरे मेरे पास तिर्फ्षी वाले आरहीं है तो इसे हम नहीं जोड़ेंगे तो इस कल्युआ को हम साइड में रखते हैं और एक और कली लेते हैं अग्ण मुद्धि यह Р Johnson की यह देखिए इस कल्या यह तो यह यहां पर तिर्फ्षी वाले के साथ जूड़ जाएगा तो इसे हम यहाँ पे इस तरीके से रखके सिलाई लगा लेंगे अब देखे खोलने पे इस तरीके से आ जाएगा अब फिर वही स्टैप हम करेंगे यह तिर्शी वाली साइड है तो यहाँ पे हम कली की स्ट्रेट वाली साइड को जोड़ेंगे और इसी तरीके को follow करके हम 9-9 कलियों के दो पीस तयार कर लेंगे जैसे देखिए ये देखिए 9 कलियों के एक पीस और इसी तरीके से ये दूसरा पीस भी मैंने सिलके तयार कर लिया है ये अब बारी आती है थोड़ा upper portion की तो upper portion पर हमें ज्यादा कुछ नहीं करना है जो हमने की थूर चुलर बताईएका अब इसका 11 वापस पेंसे लेंगे तो उसके लिए पहले हम देखेंगे कि कपड़े की जो सीधी साइड है वो अंदर की तरफ इस तरीके से आमने सामने हो और अशाल से जाने है ये जो सिलाइया है इसे आपस में बराबर करेंगे यहां पर कि यह देखिए और इसी तरीके से तरीके की भी चलाई लगालेंगे है अब यह देखिए ऐपर पॉज्चन हमा़े पास कुछ इस तरीके से बन के आ ऐगा यह देखे अब इसको हम खोलते हैं और यहां पे हम अपनी कलियों को अटाच करेंगे इस तरीके से रखे यह देखे सीधी साइड दोनों उपर की तरफ है और इस तरीके से पलटके इसे हम आपस में जोड़ेंगे और इसी तरीके से यह दूसरी साइड भी देखे इस तरीके से अपनी कलियों को रखेंगे और इस तरीके से पलटके इस तरीके से अपनी कलियों को जोड़ लेंगे यह देखिए इस तरीके से कलियों को जोनने के बाद हम यहां फिटिंग का निशान देंगे मैं इस निशान को गाड़ा कर रहे हूं ताकि आपको दिखाई दे और कमर तक तो हमने निशान लगाए ही था और नीचे की तरफ यह देखिए इस तरीके से नीचे वाले कपड़े को बराबर करके लेते हुए यह नीचे वारा जो गहरा है यहां पर आदा आदा इंच पकड़ते हुए इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे तो यहां पर इस निशान पर और यहां पर हम सिलाई लगा लेंगे तो यह देखिए, दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा लिए है, अब यहां नीचे की तरफ हम इसके घेरे की सिलाई करेंगे, तो हमारा यह जो कपड़ा है, इसको थोड़ा-थोड़ा पकड़ते हुए, इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि इसे गुलाई में सिलना हो हम इस तरीके से पकड़के और सिलते जाते हैं, तो वह तरीका गलत है, आपको देखिए, इस तरीके से कपड़े को लेना है, इस तरीके से, और थोड़ी-थोड़ी दूर पकड़ते हुए, इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है, देखिए, यह इस तरीके से, थोड़ी- यह सीधी साइड है और यह उल्टी साइड तो यह सीधी तरफ हम थोड़ा-थोड़ा कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इस पर कोई मैचिंग लेस या गोटा लगा सकते हैं तो वह असान होगा जल्दी भी हो जाएगा अभी के लिए मैं इसे ऐसे थोड़ा- आप इसके किनारी मैंने सिल लिया है अब इस फिटिंग का निशान लगाएंगे तो यहाँ पर मेरी मुरी ग्यारा इंच थी तो ग्यारा का आधा साधे पांच पर निशान लगाएंगे और इस तरीके से दोनों बाजु पर हम फिटिंग दे दे तो यह दोनों बाजू पर अपने फिटिंग दे दिये अब अम इसे जोड़ते हैं कुर्ति के साथ तो देखे कैसे जोडना है यह कुर्ति का आगे का उन्प का अपने चांट दिया था और यह बाजू वाली आयन की छांट देखे कुर्ति भी उल्टी है और वाजू उल्टी तरफ है भी हमने सिधा नहीं किया है इनको तो यह उल्टी साइट का देखिए जो हमने छांड दिया था यह दोनों ऊपर की तरफ आ रहा है तो इसका मतलब यह बाजू यहीं पर जुड़ेगी अब इस बाजू को हम परेट की सिधा कर लेंगे और देखिए यह वाली जो सिलाई है इस सिलाई से मैच करेंगे यहां गले की तरफ से इस बाजू को यहां डालेंगे और यह देखिए सिलाई से सिलाई मिलाएंगे यहां पर और यहां से अपनी सिलाई को शुरू करेंगे और दीखे ये वाला जो कपड़ा है इसे हम इस तरीके से यहां पे फोल्ड कर देंगे ताकि एक ही जगा कपड़ा मोटा ना हो और ये दूसरी तरफ ये वाला जब पूरी बाजू सिलते हुए उस तरफ जाएंगे तो उसे इसकी opposite direction में फोल्ड कर देंगे बाजू को जोड़ना अगर आप और deeply और detail में सीखना चाहते हैं तो वो भी मुझे ज़रूर बताएगा तो ये देखिए एक बाजू मैंने जोड़ लिया और दूसरी बाजू जो बची होगी वो हम दूसरी तरफ जोड़ लेंगे कोई भी ऐसी बाज जो आपको नहीं समझा पाई हो तो कमेंट के थुरूर बताएगा और वीडियो अच्छी लगने पर प्रीज इससे लाइक कर लेजेगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा तो दोनों बाजो हमारी जूट चुकी हैं और ब्लास्ट में ये वाला जो कपड़ा हमने उरे पटी लगाए थी इसे इस तरीके से फोल्ड करके हम तुर्पाई कर लेंगे अपने पूरे गले पे इस तरीके से ये हमारी अम्रेला कट कुर्ती बनके तयार है वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा अच्छी लगी हो तो प्लीज इस पे लाइक शेर और कमेंट कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा बैल आइकन को भी हिट कर लीजेगा जिससे की आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हैं थैंक यू और बाई